बच्चों, बायोगैस या गोबर गैस। बायोगैस का उत्पादन भी सूक्ष्मजीव की सहायता से किया जाता है। ये सूक्ष्मजीव जैसे कि जीवाणु, मिथेनोजेन जैसे मिथेनोबैक्टीरिया, इनकी सहायता से बायोगैस जिसमें मुख्यतः मीथेन होती है और कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन सल्फाइड और हाइड्रोजन होती है, का उत्पादन किया जाता है। ये बैक्टीरिया मुख्यतः सेलुलोजीय पदार्थों पर अवायु रूप से उगते हैं। मतलब जहाँ पर सेलुलोज उपस्थित होगा वहाँ पर ये बैक्टीरिया उगते हैं, वृद्धि करते हैं और सेलुलोज का पाचन करते हैं। और जब सेलुलोज का पाचन होता है तब इस मिथेनोजेन के द्वारा मीथेन नामक गैस का निर्माण होता है, साथ में अन्य गैसें भी हैं और इसी को हम बायोगैस या गोबर गैस कहते हैं। जैसे कि हम जानते हैं कि गोबर जो कि पशु, गाय, भैंस, इनका मल है और इस गोबर में भी ये मिथेनोजन उपस्थित है, क्योंकि जो मवेशी होते हैं वे क्या खाते हैं? पेड़ पौधे, पेड़ की पत्तियां, घास, ये सब खाते हैं और इनमें सेलुलोज पाया जाता है। तो मवेशियों के शरीर में कुछ ये जीवाणु उपस्थित रहते हैं जो सेलुलोज का पाचन करते हैं। तो क्या विशेष होता है इनके शरीर के अंदर में? तो इन मवेशियों के शरीर की जो आहार नाल होती है, इनका एक भाग होता है रुमेन, और रुमेन के अंदर में ये जीवाणु उपस्थित रहते हैं मेथेनोजेन। तो ये सेलुलोज का पाचन करते हैं इनके शरीर के अंदर में, क्योंकि इनके शरीर के अंदर में सेलुलेज नामक एंजाइम का स्राव होता है जो सेलुलोज का पाचन करता है। तो क्या हमारे शरीर के अंदर में भी सेलुलोज का पाचन होता है? क्योंकि हम भी तो पेड़ पौधे हरी सब्जियों के रूप में खाते हैं। नहीं, बिल्कुल नहीं। हमारे शरीर के अंदर में सेलुलोज का पाचन नहीं होता है, क्योंकि हमारे शरीर में सेलुलेज नामक एंजाइम का स्राव नहीं होता है जो सेलुलोज का पाचन करेगा। हाँ, अगर हमारे पूर्वजों की बात करें, हमारे पूर्वज जो कपि हुआ करते थे, उनके शरीर के अंदर में ये जीवाणु उपस्थित रहते थे जो सेलुलोज का पाचन करते थे। तो ये जीवाणु कहाँ उपस्थित रहते थे? हमारे शरीर के अंदर में जो बड़ी आंत होती है, जिसका एक हिस्सा होता है सीकम, इस सीकम में एक कृमि रूपी संरचना निकली हुई रहती है जिसको हम कहते हैं वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स। इस अपेंडिक्स में जीवाणु के साथ साथ कुछ प्रोटोजोआ उपस्थित रहते थे, पूर्वज की बात कर रही हूँ, और ये जीवाणु सेलुलोज का पाचन करते थे। लेकिन जैसे जैसे विकास हुआ, इवोल्यूशन हुआ, तो ये जो एंजाइम, ये जो जीवाणु थे ये धीरे धीरे ख़त्म हो गए। और आज अब मनुष्य की बात करते हैं तो मनुष्यों के शरीर में ये जीवाणु उपस्थित नहीं है जो सेलुलोज का पाचन करे।
तो ये जो वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स है, अब ये अवशेषी अंग हो गया है। तो अवशेषी अंग का मतलब है कि अब ये ऐसा अंग है जिसका कोई उपयोग नहीं है, क्योंकि इसके अंदर में जो जीवाणु उपस्थित रहते थे वो अब नहीं रहते हैं, जो सेलुलोज का पाचन करते थे, इसलिए अब ये अवशेषी अंग हो गया है। तो तो हमने देखा कि जो मवेशी है इनके शरीर में रूमेन में ये मिथेनोजन जीवाणु पाए जाते हैं जो सेलुलोज का पाचन करते हैं। तो इन पशुओं का जो गोबर होता है, जो मल होता है, जिसे गोबर कहते हैं, इस गोबर में भी क्या उपस्थित है? सेलुलोज है। मतलब यहाँ पर भी कौन से जीवाणु होंगे? मेथेनोजन जीवाणु होंगे। तो इस गोबर का उपयोग बायोगैस के उत्पादन में किया जाता है। तो क्योंकि ये मिथेनोजन है, इससे मीथेन गैस का निर्माण होता है। तो इसी गोबर का हम यूज़ करेंगे बायोगैस के निर्माण में। तो आइए हम समझते हैं बायोगैस की संरचना कैसी होती है, कैसे ये बायोगैस प्लांट काम करता है। तो बायोगैस प्लांट में एक बड़ी टंकी होती है, कंक्रीट की एक बड़ी टंकी बनी हुई रहती है जो कि 10 से 15 फीट गहरी होती है। अब इस गहरी टंकी में गोबर का, गोबर को डाला जाता है। अब गोबर को कैसे डाला जाता है? गोबर को पानी के साथ मिक्स करके उसका मिश्रण बनाया जाता है और इस मिश्रण को हम कहते हैं स्लरी या करदम। इस मिश्रण को इस टैंक के अंदर में डाला जाता है। साथ ही इसमें अपशिष्ट संग्रहित भी हम डाल सकते हैं, जैसे कि पेड़ पौधों की पत्तियां हैं, टहनियाँ हैं, इनका भी यूज़ हम इसमें कर सकते हैं। तो गोबर और जल को मिलाकर क्या बना ली? स्लरी बना ली। इस स्लरी को किसके अंदर में डाल रहे हैं हम? इस बड़ी टैंक के अंदर में डाल रहे हैं और इस टैंक को कहा जाता है डाइजेस्टर। डाइजेस्टर क्यों? क्योंकि यहाँ पर सेलुलोज का पाचन होगा, इसलिए इसको डाइजेस्टर कहते हैं। तो गोबर इसमें डाला, गोबर के अंदर में क्या उपस्थित है? सेलुलोज है। वहाँ पर कौन से जीवाणु हैं? मेथेनोजन जीवाणु हैं। तो ये जीवाणु क्या करते हैं? अवायवीय रूप से यहाँ पर वृद्धि करते हैं, क्योंकि जब इनको अवायवीय वातावरण मिलता है, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ये बहुत वृद्धि करते हैं और जितनी वृद्धि होंगे उतना यहाँ पर सेलुलोज का पाचन होगा। तो सेलुलोज के पाचन से क्या होता है? गैस का निर्माण होता है, जिसमें मुख्यतः होती है मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन, ये गैस बनती है। जैसे जैसे इस टंकी में गैस बनती जाती है, ये टंकी, ये जो गैस है ऊपर उठती जाती है। अब इस टंकी के ऊपर में एक गुंबद आकार का ढक्कन लगा हुआ रहता है। ये जो ढक्कन होता है इसे हम सचल ढक्कन या गैस होल्डर कहते हैं, क्योंकि ये जैसे ही गैस ऊपर उठती है ये ढक्कन भी हल्का सा ऊपर उठने लगता है और इस ढक्कन के ऊपर में एक निकास नली लगी हुई रहती है और इस निकास नली से ये गैस एकत्रित की जाती है और घरों में इसकी सप्लाई की जाती है। घरों में इस गैस की सप्लाई ईंधन के रूप में, खाना पकाने के लिए, साथ ही ऊर्जा स्रोत के रूप में प्रकाश उत्पन्न करने के लिए भी इस बायोगैस का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पर जो गैस बन रही है, जिसमें मुख्यतः मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन है, ये गैस क्या कहलाएगी? बायोगैस कहलाएगी, जिसे हम गोबर गैस भी कहते हैं। और ये प्राकृतिक गैस भी कहलाती है क्योंकि ये गोबर से इसका निर्माण हो रहा है। इसके अलावा जो उपयोग की गई करदम होती है, अब उपयोग तो की गई जिससे गैस का निर्माण हुआ, बायोगैस का निर्माण हुआ, बाकी जो उपयोग की किए जाने के बाद जो बची हुई करदम होती है, इसको भी एक निकास नली के द्वारा अलग निकाल दिया जाता है, जिसे कहते हैं स्लज। इस स्लज का उपयोग उर्वरक के रूप में किया जाता है। खेतों में इसको डाला जाता है ताकि फसल का उत्पादन अच्छे से हो, खाद के रूप में इस स्लज का उपयोग किया जाता है। तो अब इसमें जो गैस बन रही है, जिसे हम प्राकृतिक गैस कह रहे हैं, क्योंकि ये इसमें प्रदूषक तत्व बहुत कम मात्रा में रहते हैं और ये प्रदूषण रहित गैस का निर्माण कर रहे हैं। और ज़्यादातर बायोगैस प्लांट आपने देखा होगा ये गायों गांवों में बनाए जाते हैं। जितने भी बायोगैस प्लांट होते हैं ये सभी गांव में बनाए जाते हैं, क्योंकि गांव में पशुओं का गोबर हमें अधिक मात्रा में मिलता है, वहाँ पर गोबर का उत्पादन ज़्यादा होता है, इसलिए जितने भी बायोगैस प्लांट होते हैं ये विलेजेस में, गाँव में बनाए जाते हैं। साथ ही बायोगैस जो बन रही है ये गैस प्रदूषण रहित भी है और ये गैस ज्वलनशील भी है, इसका उपयोग हम ईंधन के रूप में कर रहे हैं और ये हमारे पर्यावरण के लिए भी बहुत ही उपयोगी गैस है क्योंकि इससे प्रदूषण नहीं हो रहा है। दूसरा, बायोगैस प्लांट के उत्पादन में दो ऐसी संस्थानें हैं जो मुख्य रूप से इनके निर्माण में योगदान दे रही है, जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। वो दो संस्थानें हैं आई ए आर आई, जिनका पूरा फुल फॉर्म है भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, और दूसरी जो संस्थान है जो बायोगैस के निर्माण में अपना योगदान दे रही है वो है के वी आई सी, जिसका फुल फॉर्म है खादी ग्राम उद्योग आयोग। और इन दोनों संस्थानों के योगदान से ही बायोगैस प्लांट का निर्माण बहुत जगह पर किया जाता है। अब हम ऐसे सूक्ष्म जीव की बात करेंगे जो जैव नियंत्रण कारक के रूप में काम करते हैं। तो सबसे पहले हमें समझना होगा कि जैव नियंत्रण कारक मतलब क्या।
तो हम जानते हैं कि पेड़ पौधों में भी कुछ रोग उत्पन्न हो जाते हैं, जिसकी वजह होती है कुछ पीड़क या कीटों के कारण। जब पेड़ पौधों में रोग उत्पन्न हो जाते हैं तो उन पेड़ पौधों को रोगों से बचाने के लिए हम क्या करते हैं, कुछ जैव वैज्ञानिक तकनीकी का उपयोग करते हैं। जैव वैज्ञानिक तकनीकी का उपयोग करके वहाँ पर जो कीट पीड़क है उससे उन पेड़ों की रक्षा करते हैं। तो जैव वैज्ञानिक तकनीक का उपयोग करना ही जैव नियंत्रण है। तो आजकल क्या किया जाता है, आधुनिक युग में हम देखते हैं कि इन कीटों को, पीड़क को मारने के लिए रसायन, कीटनाशियों, पीड़कनाशियों का उपयोग किया जाता है। तो इन रसायनों का बहुत अधिक यूज़ करने से क्या होता है, वहाँ पर बहुत अधिक समस्या उत्पन्न करने होने लगती है, क्योंकि ये जो कीटनाशी, पीड़कनाशी होते हैं ये बहुत ही हानिकारक होते हैं, विषैले होते हैं जीव जंतुओं के लिए, वहाँ पर रहने वाले जीव जंतुओं के लिए, साथ ही हम मनुष्यों के लिए भी ये बहुत अधिक हानिकारक होते हैं। इसके यूज़ से पर्यावरण भी प्रदूषित होता है, ठीक है। अब वहाँ पर जो फसल उत्पन्न हो रही है या कोई खाद्य फल है, सब्जियाँ है, इन पर भी इसका हानिकारक प्रभाव पड़ रहा है, क्योंकि ये केमिकल्स जब इन पर छिड़काव किया जाता है तो कहीं ना कहीं इसकी वृद्धि भी रुक जाती है या कम हो जाती है, तो उतना फसल उत्पादन नहीं होता है। तो हम कह सकते हैं कि इनके बहुत अधिक इस्तेमाल से उत्पादकता में कमी आती है। वहाँ पर जो खरपतवार उग जाती है, उन खरपतवार को ख़त्म करने के लिए भी हम क्या करते हैं, खरपतवार नाशियों का उपयोग करते हैं। तो खरपतवार नाशियों का भी उपयोग करने से वहाँ की जो मृदा है वो भी प्रदूषित हो जाती है। तो ये जितने भी रसायन या केमिकल्स हम इन कीट और पीड़कों को ख़त्म करने के लिए यूज़ कर रहे हैं, ये सभी हमारे लिए बहुत ही हानिकारक और विषैले होते हैं। कहीं ना कहीं ये हमारे शरीर में पहुंचते हैं और जब बारिश होती है तो मृदा के द्वारा ये पानी में भी पहुंच जाते हैं, पानी को भी प्रदूषित करते हैं, वहाँ पर रहने वाले जीव जंतुओं को भी प्रदूषित करते हैं। साथ ही मनुष्यों में भी इन रसायनों के कारण बहुत सारी बीमारियाँ पैदा होती हैं। तो इन पीड़कनाशियों के उपयोग से क्या हो रहा है, वहाँ पर रहने वाले जो जीव जंतु हैं वो मर रहे हैं, वहाँ पर रहने वाले जो पौधे हैं वो मर रहे हैं, ठीक है। मतलब वहाँ की जैव विविधता पर इसका बहुत अधिक प्रभाव पड़ रहा है। वहाँ की जैव विविधता कम हो रही है, मतलब वहाँ पर रहने वाले जितने भी जीव है जो एक दूसरे पर निर्भर है वो अपने आप क्या हो जाएगी, उनकी संख्या कम हो जाएगी, मतलब जैव विविधता कम हो जाएगी। जैव विविधता कम हो गई मतलब पारितंत्र हमारा कैसा हो जाएगा, असंतुलित हो जाएगा, ठीक है। तो इसी प्रकार के दुष्प्रभाव से बचने के लिए ही हमें किसकी आवश्यकता है, जैविक पीड़क नियंत्रण की आवश्यकता है। जो ऐसे पीड़क नियंत्रण जो जैव वैज्ञानिक तरीके से काम करे, जिससे दूसरे जीव, दूसरे पौधे प्रभावित न हो। हम जिन कीटों और पीड़कों को मारना चाहते हैं वही कीट या पीड़क मरे और बाकी सब जीवित रहे, ताकि हमारा जो पारितंत्र है वो संतुलित रहे, ठीक है। तो ये जो पीड़क नियंत्रण होते हैं, ये पीड़क क्या करते हैं, प्राकृतिक भक्षण करते हैं। पीड़कों का प्राकृतिक रूप से भक्षण होता है।
चलिए हम कुछ उदाहरणों से इसे समझते हैं। तो जैसे कि मैंने बताया कि जैव नियंत्रण के रूप में हम सूक्ष्म जीव की बात करें, लेकिन सूक्ष्म जीव के अलावा कुछ इंसेक्ट्स ऐसे होते हैं जो जैव नियंत्रण कारक के रूप में काम करते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं बात कर रही हूँ लाल तथा कालीधारी भृंग, जिसे हम बीटल कहते हैं। ये बीटल क्या करते हैं, एफिड्स को खाते हैं, एफिड्स का भक्षण करते हैं। ठीक है, तो एफिड्स जो कि हमारे फसलों को नुकसान पहुंचा रहा है, एफिड्स की संख्या क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, क्योंकि इसे कौन खा रहा है, ये बीटल खा रहा है। इसके अलावा जो ड्रैगन फ्लाई होते हैं, ड्रैगन फ्लाई जिसे आप हेलीकॉप्टर कहते हैं, ये ड्रैगन फ्लाई क्या करते हैं, मच्छरों का भक्षण करते हैं, मच्छरों को खाते हैं। तो इस प्रकार से ये जैव नियंत्रण कारक के रूप में बात काम करते हैं। जैव नियंत्रण में अब हम बात करेंगे सूक्ष्म जीव की। ये सूक्ष्म जीव जिसका नाम है बीटी। बीटी जो शब्द है ये एक जीवाणु से आया है जिसका पूरा नाम है बेसिलस थुरिंजिएंसिस। अब ये बेसिलस थुरिंजिएंसिस बीटी, इसका उपयोग किया जाता है तितली या मौत के जो लार्वा होते हैं, इल्ली होती है, उनको मारने के लिए, उनके नियंत्रण के लिए इस बीटी का उपयोग किया जाता है। तो क्या किया जाता है, शुष्क बीजाणु को जो कि सुगंधित थैलियों में पैक रहते हैं, इनको पानी में घोल दिया जाता है और जिन पादपों पर ये कीट कीट लगे रहते हैं उन पर इसका छिड़काव किया जाता है। जैसे कि सरसों कुल के पादप है या ऐसे फलों के वृक्ष जिसकी पत्तियां इल्ली खाती है, ऐसे प्लांट्स के ऊपर में इन शुष्क बीजाणुओं का छिड़काव किया जाता है। तो जब इनको उस पर छिड़का जाता है तो वहाँ पर जो इल्ली या लार्वा रहता है, ये विषैला पदार्थ जो कि शुष्क बीजाणु के रूप में हम उनके ऊपर छिड़क रहे हैं, उनके शरीर के अंदर में चला जाता है। तो जब ये इल्ली के पाचन नली के अंदर में चला जाएगा तो वहाँ पर कुछ विषैले पदार्थ उत्पन्न करेगा और विषैले पदार्थ उत्पन्न करने से क्या होगी, वो इल्ली मर जाएगी। तो इससे क्या हो रहा है, वो इल्ली पर इसका प्रभाव पड़ रहा है, लेकिन बाकी वहाँ पर जो उपस्थित दूसरे कीट है उस पर इसका कोई प्रभाव नहीं होगा। तो पिछले दशक से क्या किया जा रहा है, जेनेटिक इंजीनियरिंग की सहायता से इन बीटी जीन्स को पादपों में पहुंचा रहे हैं। इससे क्या हो रहा है कि ऐसे पादप कीड़क द्वारा किए गए आक्रमण के प्रति प्रतिरोधी हैं। जैसे कि बीटी कॉटन, इसके बारे में आपने सुना होगा। तो पहले जो कॉटन की जब फसल उत्पादन होता था तो कॉटन पर बहुत सारे इल्लियाँ आक्रमण कर देती थी, जिससे किसानों को जितना फ़ायदा मिलना था वो नहीं मिलता था, फसल पूरी तरीके से ख़राब हो जाती थी। तो इन सभी दुष्प्रभाव से बचने के लिए जेनेटिक इंजीनियरिंग की सहायता से क्या किया, इन कॉटन पादप में इन बीटी जीन्स को डाला गया। तो बीटी जीन्स जब इनमें गई, इन पादप में, तो ये पादप कैसे हो गए, जब पीड़क इन पर आक्रमण करते थे तो इसका इन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता था। इसी प्रकार से बीटी ब्रिंजल और बीटी कॉर्न और बहुत से उत्पादों को बनाया गया जेनेटिक इंजीनियरिंग की सहायता से। तो इस प्रकार से जो बीटी जीन्स होते हैं ये विषैले होते हैं और ये एक जैव नियंत्रण कारक के रूप में कार्य करते हैं। दूसरा जो जैव नियंत्रण कारक के रूप में कार्य करता है वो है एक कवक, जिसका नाम है ट्राइकोडर्मा। ये कवक मुक्त जीवित कवक है, मतलब मृदा में ये मुक्त रूप से पाया जाता है। पादप के रूट्स के साथ, जड़ों के साथ किसी प्रकार का ये सहजीवी संबंध नहीं निभाता है। तो ये मुक्त रूप से रहता है। तो ये क्या करता है, जब पैथोजन्स या रोगजनक इन जड़ों पर, इन प्लांट्स पर हमला करते हैं तो उनसे इनकी रक्षा करता है। इस प्रकार से ये जैव नियंत्रण कारक के रूप में कार्य करता है। तीसरी जो बहुत अति उत्तम जैव नियंत्रण कारक माना जाता है वो है बैक्यूलोवायरस। तो बैक्यूलोवायरस जो है ये न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोसिस वायरस के अंतर्गत आने वाले प्रजाति है बैक्यूलोवायरस। और ये वायरस ऐसे रोगजनक है, कीटों और आर्थ्रोपोड्स पर ये हमला करते हैं और प्लांट्स की रक्षा करते हैं। इसके अलावा ये वहाँ पर रहने वाले जो दूसरे जीव है, दूसरे कीट है या दूसरे पादप है, स्तनधारी है, पक्षी या मछली, कोई दूसरा जीव अगर वहाँ पर रहता है तो उन पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो बैक्यूलोवायरस ये ऐसा जैव नियंत्रण कारक है जो उसी कीट पर हमला करेगा जिस कीट को हमें, हमारी फसल को उस कीट से बचाना है। ठीक है, तो और सबसे अच्छा ये वहाँ पर होता है जहाँ पर जैव विविधता बहुत कम है। तो जैव विविधता अगर किसी क्षेत्र में कम है और वहाँ पर अगर हम रसायन उर्वरक का उपयोग करेंगे तो क्या होगा, रसायन उर्वरक का उपयोग करेंगे तो वहाँ की जो फसल है उस फसल में रहने वाले जो दूसरे जीव भी है वो भी खत्म हो जाएंगे। तो अगर हम ऐसी जगहों पर जैव नियंत्रण कारक के रूप में बैक्यूलोवायरस का उपयोग करेंगे तो क्या होगा, ये बैक्यूलोवायरस केवल उसी कीट को मारेगा जो हमारी फसलों को नुकसान पहुंचा रहा है, दूसरे कीटों को ये किसी प्रकार की हानि नहीं पहुंचाता है। साथ में जैव विविधता भी इससे सुरक्षित रहेगी, वहाँ के जीव भी सुरक्षित रहेंगे, हमारा पारितंत्र भी बना रहेगा। और साथ ही ये जो बैक्यूलोवायरस होता है ये समाकलित पीड़क प्रबंधन कार्यक्रम की भी सहायता करता है, जिससे इन पीड़कों से बचा जाता है और दूसरे जीव भी सुरक्षित रहते हैं। जैव उर्वरक के रूप में सूक्ष्म जीव। अब सूक्ष्म जीव जैव उर्वरक के रूप में भी कार्य करते हैं। तो कृषि उत्पादों की बढ़ती मांगों के कारण क्या हो रहा है कि जो किसान लोग हैं ये बहुत अधिक मात्रा में रसायन उर्वरक का उपयोग कर रहे हैं। अब रसायन उर्वरक का उपयोग इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उन्हें फसल उत्पादन अधिक करना है। तो इससे ये नुकसान हो रहा है कि वहाँ पर जो दूसरे जीव रहते हैं वो भी मर जाते हैं और प्रदूषण भी बढ़ रहा है। तो इन्हीं सब चीज़ों को रोकने के लिए हम जैव उर्वरक का उपयोग करते हैं। तो जैव उर्वरक क्या होते हैं? जैव उर्वरक एक प्रकार के जीव है जो मृदा की पोषक गुणवत्ता को बढ़ाते हैं। ठीक है, तो आजकल आपने सुना होगा ऑर्गेनिक फार्मिंग, है ना, कार्बनिक खेती पर बहुत जोर दिया जा रहा है। साथ ही जैव उर्वरक का उपयोग अधिक करने की मांग भी बहुत बढ़ती जा रही है, ताकि जो रसायन उर्वरक से हो रहे नुकसान, प्रदूषण, इससे बचा जा सके। तो ये जैव उर्वरक कौन से जीव होते हैं? ये जैव उर्वरक जैसे कि जीवाणु हैं, कवक है, साइनोबैक्टीरिया जिसको हम नील हरी शैवाल कहते हैं, ये जीव ऐसे हैं जो जैव उर्वरक के रूप में काम करते हैं और मृदा की पोषक गुणवत्ता को बढ़ाते हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे जीवाणु के बारे में, जो है राइजोबियम। तो जितने भी लेग्यूमिनस प्लांट हैं जिसमें लेग्यूम्स होते हैं, जैसे कि सोयाबीन, मटर, इनकी जड़ों में ये जीवाणु, राइजोबियम जीवाणु इनकी जड़ों में प्रवेश करते हैं और वहाँ पर ये एक ग्रंथि का निर्माण करते हैं जिसे हम कहते हैं रूट नोड्यूल्स, और इन रूट नोड्यूल्स में ही ये बैक्टीरिया राइजोबियम रहते हैं। अब ये क्या करते हैं, ये राइजोबियम बैक्टीरिया वायुमंडल की नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं, क्योंकि पौधे डायरेक्ट नाइट्रोजन का एब्जॉर्प्शन नहीं कर सकते हैं, तो ये राइजोबियम बैक्टीरिया वायुमंडलीय नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं और उन्हें कार्बनिक रूप में बदल देते हैं, जैसे कि नाइट्रोजन नाइट्रेट्स या नाइट्राइट में बदल जाता है। फिर ये नाइट्रेट्स और नाइट्राइट का उपयोग फिर ये पौधे करते हैं और इसका उपयोग पोषक के रूप में ये पौधे करते हैं। इस प्रकार से पौधों को फ़ायदा हो रहा है और साथ में ये जो राइजोबियम है यह वहाँ पर रहता है जड़ों में और इससे पौधों से इसको पोषण भी प्राप्त होता है। इस प्रकार से ये दोनों जीव आपस में रहते हैं और सहजीवी संबंध निभाते हैं। और इससे क्या हो रहा है कि मृदा की जो पोषक गुणवत्ता है वो भी बढ़ रही है। तो यहाँ पर जो राइजोबियम जीवाणु है ये जैव उर्वरक के रूप में काम आ रहा है। इसी प्रकार से तो कुछ पौधे जिसमें कि जैसे लेग्यूमिनस पौधे अगर नहीं हैं तो दूसरे पौधों में कैसे होगा, तो दूसरे पौधों में भी नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए दूसरे जीवाणु वहाँ पर मृदा में उपस्थित रहते हैं। और ये जो दूसरे जीवाणु जैसे कि एजोस्पाइरिलम या एजोबैक्टर, ये ऐसे जीवाणु हैं, ये भी नाइट्रोजन का फिक्सेशन करते हैं, कार्बनिक पदार्थों में बदलते हैं और मृदा में नाइट्रोजन अवयव की मात्रा को बढ़ाते हैं। तो ये उन पौधों के लिए जो लेग्यूमिनस प्लांट्स नहीं होते हैं। तो लेग्यूमिनस प्लांट के लिए राइजोबियम जीवाणु काम कर रहा है और दूसरे पौधों के लिए एजोस्पाइरिलम और एजोबैक्टर जीवाणु जो है वो नाइट्रोजन का फिक्सेशन कर रहा है। इस प्रकार से मृदा की उर्वरकता क्या होती जा रही है, बढ़ती जा रही है।
इसी प्रकार से दूसरा जैव उर्वरक के रूप में जो काम करता है वो है कवक और कुछ पादपों की जड़ें, इनके बीच में सहजीवी संबंध से माइकोराइजा बनते हैं। तो ग्लोमस जीनस के जितने भी सदस्य होते हैं ये माइकोराइजा बनाते हैं। अब ये माइकोराइजा क्या है? तो माइकोराइजा दो इससे मिलकर बना है, माइसेलियम और राइजॉइड से। तो माइसेलियम किसमें होते हैं? कवक में होते हैं। कवक में जो तंतु होते हैं उसे हम माइसेलियम कहते हैं। वैसे जो राइजॉइड्स होता है, राइजॉइड्स मतलब रूट्स, तो रूट्स और माइसेलियम इन दोनों से जो संरचना बन रही है उसे हम माइकोराइजा कह रहे हैं। तो ग्लोमस जीनस के सदस्य क्या बनाते हैं? माइकोराइजा बनाते हैं। अब माइकोराइजा क्या है? कवक और पादपों की जड़ों के सहजीविता से बना हुआ, बनी हुई संरचना है जिसे हम माइकोराइजा कहते हैं। तो इसमें सहजीवी संबंध कैसे निभा रहे? तो ये कवक क्या करते हैं, जो इन पौधों की जड़ों में रहते हैं, ये कवक मृदा से फास्फोरस का अवशोषण करते हैं और इस फास्फोरस का उपयोग पौधे अपने लिए करते हैं। दूसरा, ये कवक को मृदा जो पौधे हैं ये पोषण प्रदान कर रहे हैं, तो दोनों का फायदा हो रहा है यहाँ पर। दूसरा, पौधों को कवक से क्या फायदा हो रहा है? ये कवक क्या करते हैं, अगर कोई रोगजनक इन पौधों पर आक्रमण करता है, इनकी जड़ों पर आक्रमण करता है, तो उससे ये रक्षा करते हैं। कैसे? कि ये कवक इन पौधों की जड़ों को पूरी तरीके से ढक लेते हैं, एक आवरण बना देते हैं। तो पूरी तरीके से ढकने से वहाँ पर एक आवरण बन जाता है। तो रोगजनक जब इन पर आक्रमण करता है तो ये जड़ें रोगजनकों के प्रति प्रतिरोधकता दर्शाते हैं। दूसरा, अगर उस क्षेत्र में लवणता अधिक बढ़ जाए या सूखा अधिक हो जाए तो इससे भी ये कवक उस पादप की रक्षा करते हैं, वहाँ के सरफेस एरिया को बढ़ाते हैं, पानी का अवशोषण बहुत ज़्यादा करते हैं, तो वहाँ पर जो सूखा पड़ता है उसकी भी कमी नहीं होती है, पानी की कमी नहीं होती है जब ये कवक इन पौधों की जड़ों पर आ जाते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर सहजीवी संबंध ये दोनों निभाते हैं, जिसको हम कहते हैं माइकोराइजा। तो ये भी क्या कर रहे हैं, जैव उर्वरक के रूप में काम कर रहे हैं और मृदा की पोषकता को बढ़ा रहे हैं। तीसरा जो जैव उर्वरक के रूप में काम करता है वो है साइनोबैक्टीरिया, नील हरित शैवाल। तो हम जानते हैं कि जो नील हरित शैवाल होते हैं ये स्वपोषी होते हैं, मतलब ये अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। तो ये ऐसे जीव है, ऐसे सूक्ष्म जीव है जो कैसे है, स्वपोषित है, ठीक है। साथ ही ये जो साइनोबैक्टीरिया होते हैं ये जलीय और स्थलीय वायुमंडल में विस्तृत रूप से पाए जाते हैं, ठीक है। और इनका क्या काम होता है, ये भी नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं और उन्हें कार्बनिक रूप में परिवर्तित कर देते हैं, जिनका उपयोग पौधे करते हैं। और जैसे कुछ उदाहरण हम देख लेते हैं, जैसे कि एनाबिना है, नॉस्टॉक है, ऑसिलोटेरिया है, ये ऐसे सूक्ष्म जीव है जो वायुमंडल की नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करके उन्हें कार्बनिक रूप में, कार्बनिक पदार्थों में बदल देते हैं। तो इससे भी क्या हो रहा है कि जैव उर्वरक के रूप में काम कर रहे हैं तो मृदा की जो पोषक गुणवत्ता है वो क्या हो रही है, बढ़ रही है। ठीक है, तो खास तौर पे धान के खेत में ये जो साइनोबैक्टीरिया है ये जैव उर्वरक के रूप में काम करते हैं और वहाँ पर कार्बनिक पदार्थ की मात्रा को बढ़ाते हैं। तो आजकल जो किसान लोग हैं वो रसायन उर्वरक का उपयोग उतना ज़्यादा नहीं कर रहे हैं जितना कि ये जैव उर्वरक का उपयोग कर रहे हैं, क्योंकि बाज़ारों में जैव उर्वरक बहुत अधिक मात्रा में मिल रहा है और जिसका उपयोग ये किसान लोग अपने खेतों में करते हैं ताकि फसल उत्पादन अच्छा हो। चलिए बच्चों, हम एक कहानी सुनते हैं। ये कहानी है कवकनाशी बोर्डॉक्स मिश्रण की, जो बहुत ही रोचक कहानी है और ये बात है सन अठारह की। फ्रांस में एक स्थान है बोर्डॉक्स, वहाँ पर अंगूर का एक बाग हुआ कर, करता था और इस अंगूर का जो बाग था ये आम सड़क से सटा हुआ था। तो वहाँ से आते जाते लोग क्या करते थे, इस अंगूर को खा लेते थे। ऐसा बहुत दिनों तक चलता रहा। अब लोगों की इसी शैतानी को रोकने के लिए अंगूर के बाग के मालिक को एक उपाय सोचा। उसने क्या किया, पानी, चूना और कॉपर सल्फेट को मिलाकर एक मिश्रण तैयार किया और इस मिश्रण को इस अंगूर के बेल पर छिड़क दिया। साथ ही वहां पर उसने एक बोर्ड लगा दिया, जहां पर से लोग आते जाते थे वहां पर एक बोर्ड लगा दिया और उस पर लिख दिया जहर। तो इस मिश्रण को छिड़कने से अंगूर का स्वाद खराब होने लगा, फिर लोग उसे नहीं खाते थे। लेकिन संयोगवश वहां पर एक ऐसी घटना घटी कि कुछ समय बाद उस अंगूर के खेत पर एक कवक रोग का आक्रमण हुआ था और इस रोग का नाम था डाउनी मिल्ड्यू। और डायनो डाउनी मिल्ड्यू जो रोग था एक कवक से हुआ था जिसका नाम है प्लाज्मोपारा विट्रिकोला। तो इससे नुकसान ये हुआ कि अंगूर के खेत के सभी बेलें खराब होने लगी, केवल उसके जहां पर बोर्डो मिश्रण छिड़का हुआ था। बोर्डॉक्स का मिश्रण छिड़का हुआ था वहां पर अंगूर सुरक्षित था और बाकी सब अंगूर जो है वो खराब हो गए थे। तो तभी से इस मिश्रण का नाम बोर्डॉक्स मिश्रण पड़ा। और ये जो मिश्रण होता है ये बनाया जाता है पाँच लीटर पानी में 40 ग्राम कॉपर सल्फेट लिया जाता है, साथ ही 40 ग्राम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड लिया जाता है और इसको मिश मिक्स करके ये मिश्रण बनाया जाता है जिसका नाम है बोर्डॉक्स मिश्रण, क्योंकि ये घटना बोर्डॉक्स में हुई थी इसलिए इसका नाम बोर्डॉक्स मिश्रण पड़ा। उसके बाद फ्रांस में अंगूर के खेत खेती जब करते हैं तो इस बोर्डॉक्स मिश्रण का उपयोग किया जाता है, जिससे अंगूर का उत्पादन काफ़ी बढ़ने लगा, अंगूर की खेत उत्पादकता बहुत अधिक होने लगी। इस प्रकार से इस बोर्डॉक्स मिश्रण की कहानी है। तो बच्चों, है ना बहुत ही रोचक कहानी।
तो बच्चों, आपने देखा कि ये सूक्ष्म जीव हमारे लिए रोगजनक होने के साथ साथ कितने ज़्यादा फायदेमंद है। हमने ये देखा कि ये सूक्ष्म जीव हमारे लिए घरेलू उत्पाद बनाने में भी बहुत अधिक उपयोगी है, औद्योगिक उत्पादों में भी इनका उपयोग किया जाता है, प्रतिजैविक एंटीबायोटिक्स बनाने के लिए भी इन सूक्ष्म जीव का उपयोग किया जाता है। साथ ही साथ हमने देखा कि कैसे वाहित मल का उपचार करने के लिए भी इन सूक्ष्म जीव की सहायता ली जाती है। साथ ही बायोगैस के निर्माण के लिए भी ये सूक्ष्म जीव बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होते हैं। उसके अलावा हमने देखा कि जैव नियंत्रण कारक के रूप में ये सूक्ष्म जीव काम, काम करते हैं और जैव उर्वरक की तरह भी ये काम करके मृदा की पोषकता को बढ़ाते हैं और उत्पादकता को भी बढ़ाते हैं। इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि जो सूक्ष्म जीव है ये पृथ्वी पर उपस्थित जीवन का एक महत्वपूर्ण घटक है और इसके विविध उपयोग से स्पष्ट है कि जिनका प्रयोग मनुष्य कर रहा है मानव समाज कल्याण में इन सूक्ष्म जीव की बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका है।